निटीज कुमार अगर राज यहित में अभी जैसा चल रहा है अगर इसमें कहीं कुछ दिक्कत समझते हों तो इधर उधर की बात कर सकते हैं सत्रा बदलने की बात कर सकते हैं निटीज कुमार जदी सोचेंगे कि पाला बदलने से राज को फाइदा है और जदी वैसा उप करे तो स्वागत करेंगे में दो और दो को जोडने से कभी 600 भी हो जाता है और दो जोडने से कभी दो ही रह जाता है विहार के मुख्यमंत्रि रहे जीतन राम मांजी के द्वारा देखे बियार में महागडबंदन की सरकार चल रही है ते जश्वी आदव और नितिश कुमार की सरकार है लेकिन प्रशांद की सोर ने एक बयान दिया था कि जदियू बहुत ही जल्दी फिर से एंडिये का हिस्सा हो गया ने बीजेपी की फिर से सहयो कर दो कर ने बहुत हैं नितिश कुमार जी ने तो कहा है कि भाई हम किजी भी सुरत में भाजपा के साथ नहीं जाएंगे लेकिन हमारा व्यक्तिकत भी अपना मानना है राजनीस में कोई दो चार होता तो वैसी प्रिश्टिती में नितिज कुमार अगर राज ईहीत में अभी जैसा चल रहा है ऐगर इसमें कहीं कुछ दिखत समझते हों तो इधर उथर की बात कर सकते हैं सत्ता बदलने की बात कर सकते हैं तो उसका हम फ़ागत करेंगे तो कि एक बार और आप लोगों से कहा है कि महामाया बावु यहां बिहार के राजनीत में इसी परकार से एक बार मुहने पाला बदला था तो लोगों ने पूछा था उनको कि आप कुछना पाला बदलने हैं क्या कारण है तो मुँने कहा था कि जन हीत में अगर हमको सो बार अगर पाला बदलना पड़ेगा तो हम सो बार बदलेंगे तो उसी प्रकार से नितीफ कुमार जदी सोचेंगे कि पाला बदलने से राज को फाइदा है और जदी वैसा उख करेंगे तो हम उसका स्वागत करेंगे अलागे कि वैसी बात नहीं है वो तो नकार रहे हैं और यही बात पीके तो पीके क्या बात है अपना उनका कल्कुरेशन है उसके अधार परूप कर रहे हैं तो हम उसकी बात नहीं करना चाहते हैं तो बिहार में एक बार फिर से स्यासी हलचल जो है वो तेज हो चुकी है आपको याद होगा कि बीते दिनों मंच पर ही नितीश कुमार ने पत्रकारों से सहे समवात करते हुए कहा था कि याद कीजिए वो दिन जब साम के 5 बजे के बाद सड़कों पर नहीं निकल जाता था ज जिसके चलते ये बातों पर अब चल्चाएं तेज हो गई है कि बिहार में क्या फिर से सरकार पल्टी होने वाली है क्या बीजेपी का प्रेसर आब नितीश कुमार नहीं बरदास्त कर पा रहे हैं या फिर 2024 को लेकर नितीश कुमार का कोई बड़ा प्लान है ये तमाम बातो किया है कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा मिना नाम दीपतारन है वीडियो आप दब यहार टॉप पर देख रहे थे बहुत बहुत शुक्रिया